नमस्कार साथियों, यदि आपने अपना ITR फ़ाइल कर दिया है और आपका रिफंड आपके खाते में जमा होने की बजाय फेल हो चुका है तो आपको क्या क्या जानकारियाँ e-filing पोर्टल और बैंक में अपडेट करनी है, इससे जुड़े वीडियोस मैं RAM NIWAS MEHRA आपको चैनल पर पहले ही उपलब्ध करवा चुका हूँ। यदि आपको उन वीडियो की हेल्प की आवश्यकता है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने उन वीडियो के लिंक आपकी सहायता हेतु तो उपलब्ध करवा दिए हैं। तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर पहले उन वीडियो की हेल्प लें और आपने वीडियो की हेल्प ले ली है, सारी जानकारियाँ आपने अपडेट कर दी है, जो जो भी मैंने वीडियो में बताई है वो जानकारियाँ आपने अपडेट कर दी है, फिर भी आपके खाते में आपका रिफंड नहीं आया है, तो आपको इस वीडियो में मैं Refund Reissue Request डालने की संपूर्ण प्रक्रिया स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। तो प्रक्रिया बताने से पहले साथियों मेरा आपसे निवेदन रहेगा कि यदि आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाले बेल आइकन को दबाकर मुझे मोटिवेट अवश्य कीजिएगा। और हाँ साथियों, आप Refund Reissue Request की संपूर्ण प्रक्रिया जानने के लिए वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक अवश्य देखिएगा। तो चलिए साथियों देख लेते हैं संपूर्ण प्रक्रिया कि आपको कैसे आपका जो रिफंड फेल हुआ है उसकी Refund Reissue Request आपको वापस डालनी है e-filing पोर्टल पर। तो आपको सबसे पहले आपके सिस्टम में जो क्रोम ब्राउजर होता है उस पर क्लिक करना है और जैसे ही आप यहाँ क्लिक करेंगे इस तरह की आपको सर्च बार यहाँ दिखाई देगी। तो आपको यहाँ सर्च बार पर क्लिक कर लेना है और यहाँ लिखना है जैसा मैंने लिखा हुआ है e-filing. तो आप यहाँ e-filing लिखेंगे और इसे सर्च करेंगे। सबसे पहली साइट आपके पास आ जाएगी इनकम टैक्स विभाग की जो साइट है उसका लोगो आपको देख लेना है। यहाँ आपको होम मिल जाएगा, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट आपको यहाँ मिलेगा। तो इस साइट पर आपको क्लिक कर लेना है। अब इस तरह की इंफॉर्मेशन आपके सामने खुलकर आएगी तो आपको यहाँ एक लॉगिन का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप यहाँ क्लिक करेंगे कुछ टाइम प्रोसेस करेगा ये सिस्टम और आपके सामने इस तरह की इंफॉर्मेशन आ जाएगी। अब आपको यहाँ आपकी यूजर आईडी एंटर करने के लिए कहा जा रहा है, तो आप आपके पैन कार्ड नंबर यहाँ एंटर कर लीजिएगा। जैसे ही आप यहाँ आपके पैन नंबर एंटर करेंगे आपको जो यहाँ कंटिन्यू का ऑप्शन एक्टिव मोड पर मिल जाएगा। तो अब आपको यहाँ कंटिन्यू पर क्लिक कर लेना है। अब इस तरह की इंफॉर्मेशन आपके सामने यहाँ खुलकर आएगी। तो आपको यहाँ जो चेक बॉक्स दिखाई दे रहा है इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ क्लिक करेंगे यहाँ राइट का निशान हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ जो आपके e-filing लॉगिन के जो पासवर्ड है वो पासवर्ड आपको यहाँ एंटर कर लेने हैं। यदि आप पासवर्ड को देखना चाहते हैं तो यहाँ आई बटन दिया हुआ है, इस पर क्लिक करके आप यहाँ पासवर्ड देख भी सकते हैं। जब आप यहाँ टिक कर लेंगे उसके बाद पासवर्ड यहाँ एंटर कर देंगे तो आपको यहाँ कंटिन्यू का ऑप्शन एक्टिव मोड पर मिलेगा। तो अब आपको यहाँ कंटिन्यू पर क्लिक कर लेना है। अब आपका रिफंड क्यों फेल हुआ है, उसका क्या कारण रहा है, संपूर्ण डिटेल मैंने आपको पहले ही अपने वीडियो में मैं दे चुका हूँ। तो साथियों मैं यहाँ ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करूँगा, मैंने आपको याद दिला दिया है कि आपका रिफंड जो फेल हुआ है किस कारण से हुआ है, क्यों हुआ है, बैंक में आपको जाकर क्या कार्य करने हैं, ऑनलाइन आपको क्या कार्य करने हैं, वो संपूर्ण जानकारी मैं पहले अपने वीडियो में दे चुका हूं। यदि मैं आपको फिर याद दिला दूं कि आपको उन वीडियो की आवश्यकता है तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइएगा, वहां मैंने वीडियो के लिंक उपलब्ध करवा रखे हैं, तो आप उनकी सहायता एक बार अवश्य लीजिएगा और उसके बाद इस वीडियो की सहायता लीजिएगा। इस वीडियो में मैं सिर्फ आपको रिफंड रीइश्यू रिक्वेस्ट डालने की प्रक्रिया बता रहा हूं। तो जैसे ही आप ये रिक्वेस्ट डालेंगे, आपका पेमेंट कुछ दिनों बाद आपके खाते में जमा होगा, तो वो प्रक्रिया मैं यहाँ बता रहा हूँ। तो अब आपको यहाँ करना क्या है, सबसे पहले यहाँ आपको आपका जो नेम दिखाई देगा उसके नीचे जो ड्रॉप डाउन बॉक्स दिखाई दे रहा है इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ क्लिक करेंगे आपको यहाँ ऑप्शन मिल जाएगा माय प्रोफाइल का, तो आपको माय प्रोफाइल पर क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप यहाँ क्लिक करेंगे अब आपके सामने इस तरह की इंफॉर्मेशन यहाँ खुलकर आएगी। तो अब आपको यहाँ देखना है कि माई बैंक अकाउंट का ऑप्शन आपको यहाँ दिखाई देगा, तो आपको इस ऑप्शन पर अब क्लिक करना है। अब आपके सामने इस तरह की इंफॉर्मेशन यहाँ खुलकर आ जाएगी। आपने कौन सा बैंक अकाउंट ऐड किया है, यदि आपने मेरे वीडियो की हेल्प ली होगी पहले तो आपको सब कुछ वहां मैंने इंफॉर्मेशन बताई थी कि आपको बैंक अकाउंट कैसे ऐड करना है, कैसे उसको वैलिडेट करना है, तो संपूर्ण जानकारी मैंने आपको पहले ही वीडियो में दे चुका हूं मैं। तो यदि आपने आपका बैंक अकाउंट को उस वीडियो की हेल्प लेकर वैलिडेट कर दिया होगा तो आपको आपके बैंक अकाउंट नंबर यहाँ दिखाई देंगे और आपका खाता कौन, कौन सी शाखा में है उस खाता का, उस शाखा का नेम आपको यहाँ दिखाई देगा। अब आपको यहाँ देखना है वैलिडेट एंड ईवीसी इनेबल्ड होना चाहिए, तो यहाँ आपको ग्रीन टिक मिलना चाहिए, यहाँ ग्रीन टिक मिल रहा है। उसके बाद दूसरे नंबर पर एलिजिबल फॉर रिफंड, आपका अकाउंट जो है वो एलिजिबल होना चाहिए रिफंड के लिए, तो यहाँ भी आपको ग्रीन टिक मिलना चाहिए, मतलब यहाँ ग्रीन टिक आपका मिल रहा है। उसके बाद मोबाइल नंबर आपके जो है वेरीफाइड हो चुके हैं बैंक से, तो वो इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ डिस्प्ले होगी। उसके बाद अगली इन्फॉर्मेशन आपको जो यहाँ डिस्प्ले होगी, यदि आपका मेल वेरीफाई नहीं होगा तो इस तरह से क्वेश्चन मार्क आपको यहाँ दिखाई देगा, तो आपको बैंक में जाकर आपके मेल को वेरीफाई करवाना होगा। परंतु आपका यदि यहाँ आपको मिल गया कि एलिजिबल फॉर रिफंड, तो अब आपका खाता जो रिफंड लेने के लिए तैयार है। परंतु आप गलती क्या करते हैं, रिफंड आपका क्यों नहीं आया है, आप यहाँ नीचे देख सकते हैं नो नॉमिनेट फॉर रिफंड, यहाँ आपको दिक्कत आएगी। आपको यहाँ जरूर देखना है कि जो आपको यहाँ मिल रहा है नॉमिनेट फॉर रिफंड, तो आपको यहाँ एक बटन मिलेगा, इस बटन पर आपको क्लिक करना है और इसे ऑन कर लेना है। जैसे आप इसे ऑन करेंगे इस तरह का डायलॉग बॉक्स आपके सामने यहाँ आएगा, are you sure you want to nominate the select bank account, तो आपको जो है कंटिन्यू का ऑप्शन मिल रहा है, इस कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर आप क्लिक कर लेना है। जैसे आप यहाँ क्लिक करेंगे आप देख, आप यहाँ देख सकते हैं कि ये जो आपका जो रिफंड आएगा इस बैंक अकाउंट में आएगा। खाता संख्या आपको यहाँ डिस्प्ले हो रही है, बैंक की शाखा आपको यहाँ डिस्प्ले हो रही है, सब कुछ आपको यहाँ डिस्प्ले हो जाएगा। परंतु यहाँ आपको ये बटन ऑन होना चाहिए, तभी आप यदि आपकी री रिफंड री इशू रिक्वेस्ट जो ऑनलाइन करेंगे तो रिफंड अब आपके खाते में ये खाता एलिजिबल है और इसी में आ पाएगा। परंतु यदि आप इसे बंद कर देंगे तो भले ही आप रिफंड री इश्यू रिक्वेस्ट डाल दीजिए, आपका रिफंड आपके खाते में नहीं आने वाला। अब हम बात करते हैं आगे कि आपको refund reissue request raise कैसे करनी है, कैसे पोर्टल पर दर्ज करनी है। तो उसके दो तरीके हैं। सबसे पहला तरीका मैं आपको यहाँ बताता हूँ कि आपको यहाँ मिलेगा ई फाइल का ऑप्शन। तो आपको ई फाइल पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ क्लिक करेंगे आपके सामने दूसरा पहले नंबर का ऑप्शन यहाँ मिलेगा इनकम टैक्स रिटर्न का, तो आपको इस पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे अन्य ऑप्शन इस साइड में आपके सामने खुलकर आएंगे। अब आपको यहाँ ऑप्शन मिल जाएगा व्यू फील्ड रिटर्न नेम से ऑप्शन, तो आपको इस पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे अब आपके सामने इस तरह की इंफॉर्मेशन यहाँ खुलकर आएगी। तो आप यहाँ देख लीजिएगा कौन से असेसमेंट ईयर का आपका रिफंड फेल हुआ है, वो आपको यहाँ स्पष्ट जानकारी मिलेगी। जैसे असेसमेंट ईयर 2023-24 का रिफंड जो है वो यहाँ आपको उसका स्टेटस दिखाई देगा रिफंड फेल्योर, मतलब यहाँ रिफंड फेल हो चुका है। जिन साथियों का रिफंड फेल होगा वही साथी रिफंड री इशू रिक्वेस्ट यहाँ डाल सकते हैं पोर्टल पर, बाकी और नहीं डाल पाएंगे। तो सबसे पहले आपको यही देखना है कि यदि आपका रिफंड फेल हो चुका है तो ही आप रिक्वेस्ट डालने के लिए एलिजिबल है। अब आप यहाँ से भी डायरेक्ट सीधे रिक्वेस्ट डाल सकते हैं, तो उसके लिए आपको यहाँ एक ऑप्शन दिया हुआ है व्यू डिटेल का। तो जैसे ही आप यहाँ व्यू डिटेल पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह की इंफॉर्मेशन अब खुलकर आ जाएगी। तो अब आपको यहाँ नीचे देखना है, यहाँ नीचे मिल जाएगा option submit refund reissue request का, क्योंकि जो आपका रिफंड जो फेल हुआ है वो किस डेट को हुआ है, किस कारण से हुआ है, संपूर्ण डिटेल आपको यहाँ मिलेगी। परंतु आपको यहाँ एक ऑप्शन और मिल जाएगा submit refund reissue request, तो आपको यहाँ पर क्लिक करके डायरेक्ट आप यहाँ से भी रिक्वेस्ट डाल सकते हैं। अब दूसरा तरीका मैं आपको यहाँ बता देता हूँ कि आप यहाँ से यदि आपकी रिक्वेस्ट रेज नहीं कर रहे हैं तो आप सीधे यहाँ आ जाइए। आपको यहाँ सबसे पहले इतने मान लो कि यहाँ आप इतना सब कुछ देखेंगे तो लंबी प्रोसेस होगी, तो आप सीधे यहाँ आ जाइए। सर्विसेज आपको एक टैब यहाँ दी हुई है, तो सर्विस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह के ऑप्शन यहाँ खुलकर आएंगे। तो आपको एक ऑप्शन यहाँ मिलेगा रिफंड री इश्यू नेम से, तो आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह की इंफॉर्मेशन खुलकर आएगी। तो अब आपको यहाँ देखना है, यहाँ आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा create refund reissue request, तो आपको इस पर क्लिक कर लेना है। अब इस तरह की इंफॉर्मेशन आपके सामने यहाँ खुलकर आएगी। तो आपको यहाँ कितने चरणों में कार्य करना है वो आपको यहाँ स्पष्ट दिखाई देगा। सबसे पहले पहले चरण में आपको सेलेक्ट रिटर्न करना है, उसके बाद दूसरे चरण में बैंक अकाउंट सेलेक्ट करना है, उसके बाद मेथड ऑफ वेरिफिकेशन आपका होगा, उसके बाद वेरीफाई आपको किया जाएगा और आखिरी में आपकी रिक्वेस्ट को सबमिशन किया जाएगा। तो मैं ये पांचों प्रक्रिया आपको बताने वाला हूँ, आप सिर्फ वीडियो को बिना स्किप किए देखते रहिएगा। तो आपको यहाँ एक्नॉलेजमेंट आपके नंबर यहाँ दिखाई देते रहेंगे, उसके सम्मुख आपको एक सर्कल दिखाई देगा, तो इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने यहाँ कंटिन्यू का ऑप्शन एक्टिव मोड पर आ जाएगा, तो आपको इस पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे इस तरह की इंफॉर्मेशन अब आपके सामने डिस्प्ले होगी। आपका पहला कार्य हो चुका है तो यहाँ आपको ग्रीन कलर में व्हाइट कलर से राइट का निशान दिखाई देगा। आपने रिटर्न को क्या है वो सेलेक्ट कर लिया। अब आप दूसरे चरण पे पहुँच चुके हैं। तो दूसरे चरण में आपको बैंक अकाउंट वेरीफाई करने के लिए यहाँ कहा जाएगा। तो आपको यहाँ स्टेट बैंक ऑफ इंडिया लिखा दिखाई देगा। ये जो भी आपने बैंक ऐड कर रखी होगी उस बैंक का नेम आपको यहाँ दिखाई देगा। अकाउंट नंबर आपको यहाँ दिखाई देंगे, कुछ पूरे आपको दिखाई नहीं देंगे परंतु कुछ अकाउंट नंबर आपको यहाँ दिखाई देंगे, आईएफएससी कोड यहाँ दिखाई देंगे और ये वैलिडेट की स्थिति को वो सारी जानकारी आपको यहाँ दिखाई देगी। मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी की इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ शो हो जाएगी। तो अब आपको बैंक नेम के सम्मुख जो सर्कल दिखाई दे रहा है इस पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे उसके बाद अगला ऑप्शन आपको यहाँ मिलेगा प्रोसीड टू वेरिफिकेशन का, वो एक्टिव मोड में आपके सामने आ जाएगा। तो इस पर आपको क्लिक कर लेना है। अब इस तरह की इंफॉर्मेशन आपके सामने फिर से खुलकर आएगी। आपको दो चरण का कार्य आपका हो चुका है। अब आपको यहाँ मेथड सेलेक्ट करने के लिए कहा जाए, वेरिफिकेशन आपसे करवाया जाएगा। तो आपको यहाँ कई सारे ऑप्शन दिए हुए हैं, पर सबसे बढ़िया और सबसे सरल ऑप्शन होता है I would like to verify using OTP on mobile number register with Aadhaar. जो मोबाइल नंबर आपके आधार पर रजिस्टर है उस पर आपको ओटीपी प्राप्त कर लेना है और वेरीफाई करना है। तो आपको मेरे अनुसार तो पहला ही ऑप्शन आपको सेलेक्ट करना है। उसके अलावा यदि आप और ऑप्शन यहाँ सेलेक्ट करना चाहते हैं तो बहुत सारे ऑप्शन आपको दिए हुए हैं। आपको यहाँ पे मिल जाएगा through net banking, through bank account, through demat account, already have an electronic verification code यदि आपके पास है, I have already OTP mobile number register with Aadhaar यदि आपके पास पहले से ओटीपी है। तो ये सारी जानकारियाँ आपके लिए है। आप जिससे भी वेरीफाई करना चाहते हैं वो डिपेंड करता है आपके ऊपर, परंतु सबसे सरल और सबसे सीधा उपाय ये है कि आप यहाँ पर क्लिक कीजिएगा I would like to verify using OTP on mobile number register with Aadhaar. तो आपके जो रजिस्टर नंबर है आधार पर उन पर एक और ओटीपी आएगा। जैसे ही आप यहाँ क्लिक करेंगे आपको यहाँ कंटिन्यू का ऑप्शन है जो एक्टिव मोड पर मिलेगा, तो आपको इस पर क्लिक कर लेना है। और जैसे ही आप यहाँ क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह का डायलॉग बॉक्स आ जाएगा। तो आपको यहाँ जो चेक बॉक्स मिल रहा है इस चेक बॉक्स पर आपको क्लिक कर लेना है। यहाँ लिखा गया है I agree to validate my Aadhaar detail. आपको एग्री करते हैं आधार की डिटेल को वैलिडेट करने के लिए, तो आप यहाँ चेक बॉक्स पर क्लिक कर लेंगे, राइट का निशान हो जाएगा। अब आपको यहाँ ऑप्शन मिलेगा जनरेट आधार ओटीपी का, तो आपको इस पर क्लिक कर लेना है। अब जो भी ओटीपी आपके जो आपने जो आधार नम, आधार पर आपके मोबाइल नंबर रजिस्टर करवा रखे हैं उस पर आए हैं, उन ओटीपी को आपको यहाँ एंटर कर देना है। जैसे ही आप यहाँ ओटीपी एंटर करेंगे यहाँ जो वैलिडेट का ऑप्शन है वो एक्टिव मोड पर आ जाएगा। तो अब आपको यहाँ पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप यहाँ क्लिक करेंगे आपके सामने अब इस तरह की इंफॉर्मेशन खुलकर आएगी जिसमें आपको बताया जाएगा सबमिटेड सक्सेसफुली, आपका जो ये Refund Reissue Request है वो सबमिट सक्सेसफुली हो चुकी है, उसकी ट्रांजैक्शन आईडी आपको यहाँ बताई जाएगी और उसके बाद आपको यहाँ अगली जानकारी दी जाएगी जिसमें आपको बताया जाएगा request for refund reissue has been submitted to ITD successfully and email has been sent to your register email ID. मतलब आपको ईमेल भी इस चीज़ का प्राप्त हुआ होगा, आपने जो ईमेल आईडी रजिस्टर करवा रखी है उस मेल आईडी पर जाकर आप आपके जो मेल आया होगा उस मेल को चेक कर सकते हैं। अब आपको यदि आपने जो रिक्वेस्ट डाली है उसे आप देखना चाहते हैं तो आपको यहाँ दिया हुआ है option view refund reissue request का, तो आप इस पर क्लिक कर लीजिएगा। जैसे ही आप यहाँ क्लिक करेंगे आपको यहाँ इंफॉर्मेशन मिल जाएगी, आपकी ट्रांजैक्शन आईडी आपको यहाँ शो हो जाएगी, आपको असेसमेंट ईयर यहाँ पर शो होता रहेगा, आपकी जो रिक्वेस्ट है वो 5 अगस्त को सबमिट की गई है, यहाँ आपने अप्रूव कर दी है 5 अगस्त 2023 को आपने सबमिट, मान लो मैंने अप्रूव कर दी है तो वो मुझे दिखाई दे रही है, तो जिस स्थिति को भी आप अप्रूव करेंगे वो आपको यहाँ दिखाई दे जाएगा। उसके बाद रिक्वेस्ट आपकी सबमिट किस स्थिति को हुई है वो इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ शो हो जाएगी, आपके पेन नंबर आपको यहाँ शो हो जाएगा और रेफरेंस नंबर आपको यहाँ शो होता रहेगा। तो साथियों अब आपको यहाँ ध्यान क्या रखना है कि जो मैंने सारे वीडियो 3 या 4 वीडियो लगभग इस वीडियो से पहले बनाए हैं, वो वीडियो इसलिए बनाए थे कि आप यदि उन वीडियो की हेल्प लेकर जो जो भी कार्य आपको करना है, यदि आपने वो कार्य पूरा कर लिया है उसी के बाद आपको आपकी जो Refund Reissue Request है उसे जनरेट करना है। क्योंकि यदि आप एक बार गलत Refund Reissue Request generate कर देंगे तो 3 महीने तक आप वापस रिक्वेस्ट नहीं डाल सकते हैं, क्योंकि यदि आपका बैंक ही वैलिडेट नहीं होगा, बैंक में आप उनने ऑन ही नहीं किया होगा, जैसे मैंने नॉमिनेट बैंक को किया था उस चीज़ को आपने ऑन नहीं किया होगा और आपने Refund Reissue Request डाल दी तो आपका रिफंड आपके खाते में नहीं आएगा। तो मेरा आपसे फिर निवेदन रहेगा कि यदि आप Refund Reissue Request generate करना चाहते हैं तो सबसे पहले जो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने वीडियो के लिंक उपलब्ध करवा रखे हैं, आप उन वीडियो को देखिएगा। सभी वीडियो को देखने के बाद जो जो भी प्रक्रियाएं मैंने उन वीडियो में बताई है उन्हें फॉलो कीजिएगा। उसी के बाद इस वीडियो में जो मैंने बताया है कि आपको Refund Reissue Request कैसे जनरेट करनी है, तो आपको Refund Reissue Request e-filing पोर्टल पर आपको दर्ज करनी है। जैसे ही आप इस रिक्वेस्ट को दर्ज करेंगे कुछ ही दिनों में आपका जो रिफंड है, यदि आपने सब कुछ कार्य सही किया होगा तो आपके खाते में जमा हो जाएगा। उम्मीद है साथियों जानकारी आपको अच्छी लगेगी, और जानकारी आपको अच्छी लगे तो आप इस वीडियो को हमारे अधिक से अधिक साथियों तक पहुंचाइएगा। और हाँ, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे मोटिवेट अवश्य कीजिएगा और बताइएगा कि जानकारी आपको कैसे लगी। और यदि आप और मेरे से किसी प्रकार की अन्य प्रकार की जानकारी चाहते हैं, इनकम टैक्स से संबंधित, शाला दर्पण से संबंधित या अन्य किसी प्रकार की भी से भी संबंधित, तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट अवश्य कीजिएगा।
मैं यथाशीघ्र आपके लिए जल्द से जल्द चैनल पर वीडियो अवेलेबल करवाने की कोशिश करूँगा। मिलते हैं साथियों इसी तरह के नवीन अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।